हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कॉमिक फ़ैन पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं डोगा के रोमांचक सीरीज Doga Hindu Hai Series के तीसरी comics Doga Hay Hay का दूसरा भाग। मारो इसे, बचकर न जाने पाए। उफ, डोगा मुंबई शांत थी, तूने अशांत कर दिया। तेरी लंबी उम्र के लिए पांच वक्त की नमाज पढ़ा करती थी, बता तूने ऐसा क्यों किया? तुझे रक्षक समझा था पर तू तो कातिल निकला। उफ, इन ये डोगा के गले में क्या है? ये तो ओम का लॉकेट है। डोगा के गले में ओम का लॉकेट? इसका मतलब डोगा के बारे में जो कुछ कहा जा रहा है वो एकदम सच है। आप आज इसे बचकर नहीं जाने देंगे। उफ, वो मेरा लॉकेट नहीं है। और और ये तो वही औरत है जो बर्फ़ी लेकर आई थी। वो औरत साजिश का हिस्सा है, उसे पकड़ो, हटो पीछे। तू ही नहीं रहेगा तो सारी साजिशें ख़त्म हो जाएगी आज। उफ, क्या करूं? डोगा तो अपनी जान हंसते हंसते दे देता। घेर लो डोगा को, घेर लो, वो फंस गया है, आज नहीं जाने देंगे। घेर लो, घेर लो। मगर इन हालातों में तो डोगा अपने आप को तुम लोगों के हवाले भी नहीं कर सकता, क्योंकि डोगा अपने ऊपर लगे इल्ज़ाम के साथ ही मर जाएगा तो सिर्फ मुंबई ही नहीं सारा देश उस पर थूकेगा। हताश निढाल सा डोगा आलथी पालथी मारकर बैठ गया। ऐसा नहीं होगा, डोगा को इस इल्ज़ाम को धोना है, मगर कैसे? हथियारों को इस्तेमाल किए बिना उन्मादी भीड़ के इस हुजूम से बाहर कैसे निकलेगा डोगा? पर हथियार भी कैसे उठा सकता हूँ इन पर? अजीब कशमकश में उलझा था डोगा। डोगा ढह गया था भीड़ के सैलाब में। डोगा को घेर कर मार रहे हैं। डोगा हमारा रक्षक, मुंबई का रक्षक। आज तक डोगा हमारे लिए जान पर खेलता आया है, आज हम खेल जाएंगे डोगा के लिए अपनी जान पर। डोगा तक कैसे पहुंचेंगे? वो तो सैकड़ों उन्मादियों से घिरा हुआ है। लाशों के ढेर बिछाकर उस पर से गुजरेंगे। डोगा को बचाने के लिए खून की नदियां बहा देंगे। अरे कोई बचाओ मेरे डोगा को, वो कातिल नहीं मसीहा है। मेरी बेटी को गुंडों से बचाया था उसने, आज उसे बचाने के लिए मैं अपनी जान भी दे दूंगा। दूर हटो नामुरादो, छोड़ो डोगा को। अबे हट लंगड़े, हम बचाएंगे डोगा को, हम मारेंगे डोगा को, और जो हमारे रास्ते में आएगा उसे भी। फोर्स की कोई सुनता नहीं लग रहा था। दंगा बंद कर दो, यहाँ कर्फ्यू घोषित है, वरना हमें मजबूर होकर गोली चलानी पड़ेगी। सर, यहाँ हालात बहुत ख़राब है, हमें गोली चलाने का आदेश दीजिए। कुछ भी करके हालात को काबू में करने का आदेश प्राप्त हुआ है। और गोलीबारी शुरू हो गई। गोलीबारी से भगदड़ मच गई। कर्फ्यू का पालन करो वरना मारे जाओगे। गृह मंत्रालय से विशेष सूचना जारी हुई। पूरे मुंबई में कर्फ्यू का ऐलान। दंगाइयों को देखते ही गोली मारने के आदेश। सरकार का ऐलान, डोगा को रोको, वो जहां भी दिखे उसे गिरफ्तार करो, या जिंदा या मुर्दा। ये बात इतनी बढ़ जाएगी किसी ने सोचा तक नहीं था।
अदरक चाचा, आपने सुना? डोगा नागपाड़ा के पास दंगे को रोकने पहुंचा था। वहां दंगाइयों की भीड़ ने उसे घेर लिया। कहते हैं डोगा ने ओम का लॉकेट पहना हुआ था। भीड़ ने उस पर अचानक हमला कर दिया। अदरक चाचा, वहां पर डोगा को बचाने वालों की भीड़ भी जुट गई। भारी दंगे में डोगा कुछ नहीं कर सका। पूरे शहर में कर्फ्यू लग गया है। दंगा देखकर आए लोग बता रहे थे कि डोगा बचने के लिए कुछ भी नहीं कर सका। निर्दोषों पर गोली नहीं चला पाए होंगे डोगा के हाथ। बिल्कुल ठीक हुआ डोगा के साथ। ये तो डोगा के साथ एक ना एक दिन होना ही था। अपने आप को मुंबई का कानून ही समझने लगा था डोगा। ए ए विक्की, डोगा के खिलाफ एक शब्द मत कहना, वरना जुबान खींच लूंगा। डोगा मुंबई की ताकत है, ऐसे लोगों की ताकत है जिनकी रक्षा कानून भी नहीं कर पाता। रुस्तम पागल हो गया है क्या? छोड़ उसे। चाचा, मैंने कल के अखबार में पढ़ा कि एक चोर अदालत से जज के चैम्बर में घुसकर उसी का पर्स चुरा कर ले गया। जिस शहर का एक मामूली जेब कतरा तक कानून का पालन नहीं, पालन नहीं करता, उल्टे जज का पॉकेट मार लेता है, उस शहर में उस डोगा की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता, जिसके नाम ले देने भर से अपराधियों की नींदें हराम हो जाती है, छक्के छूट जाते हैं उनके। डोगा का परस मारकर दिखाए कोई अपराधी। डोगा मेरी प्रेरणा है चाचा, अगर मेरा बस चलता तो मैं भी बन जाता डोगा, मगर क्या करूं, मुझ में डोगा वाला वो जुनून नहीं जो उसे सारे खतरों से जूझने की प्रेरणा देता है। कहीं ना कहीं जान का डर सताता है, कहीं ना कहीं रिश्ते कमज़ोर कर देते हैं। हाँ चाचा, अपने बूढ़े माँ बाप का इकलौता बेटा हूँ और ऐसी कमजोरियों के साथ मैं डोगा तो क्या, उसके जूतों की छोड़ी हुई धूल भी नहीं बन सकता। अदरक चाचा और चीता का दिमाग तो धाएं धाएं कर रहा था। डोगा दंगे की हिंसक भीड़ में फंस गया। पूरी मुंबई में दंगे के बाद कर्फ्यू। तो तुम लोग घर जाओ बच्चों, वरना निकल नहीं पाओगे यहाँ से, और अगर कोई परेशानी दिखे तो लौट आना। अदरक और चीता की निगाहें वापस टीवी पर जा चिपकी थी। कर्फ्यू के कर्फ्यू के बाद भी हुआ दंगा, गोलीबारी के बाद भारी तनाव, कई मारे गए, सेना तैनात, घायलों के लिए बेडों की कमी, लगभग सभी अस्पतालों में खून की भारी कमी। डोगा की खबर कोई क्यों नहीं दे रहा? कहाँ है डोगा, कहाँ है डोगा? बताता क्यों नहीं कोई चैनल? <clears throat> सैकड़ों लोगों की भीड़ में डोगा भी दंगे का शिकार। भीड़ द्वारा डोगा की पिटाई। किसी ने डोगा ने किसी पर नहीं उठाया हाथ, नहीं चलाई गोली। ये प्रसारण इंस्पेक्टर खोपर खुरदुरा की त्वरित कोशिश है डोगा के विरुद्ध उगले जा रहे सांप्रदायिकता के जहर को काटने की। सड़क से उठाई गई कई लाश, मगर कहाँ गया डोगा? इस फिल्म को बनाने वाला कैमरामैन भी घायल। डोगा को किसी ने जाते नहीं देखा। गया होता तो यहाँ सूरज आ गया होता। कहाँ गया होगा? क्या हुआ उसको? चोट तो नहीं लगी उसे? बाहर तेज शोर उभरा। ये शोर कैसा है? लगा दो आग, जला दो।
ये तो विक्की और रुस्तम है। शायद दोनों पक्षों में डोगा को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। डोगा का जो होगा वो होगा, पहले तुझे ही गाड़ देते हैं। बंद करो ये लड़ाई, पागल हो गए हो क्या तुम सब? डोगा की बहुत तरफदारी कर रहा था, जैसे इसका कोई सगा हो। ऐसी ईर्ष्या तुम्हारे जैसे कई बॉडी बिल्डर रखते हैं होंगे। तुम्हारी बातों से डोगा के प्रति जलन की बू आ रही है। इस जलन को बढ़ाओ मत, ईर्ष्या सिर्फ चलाती है। उफ, जहाँ शिक्षा पाते हो उसी मंदिर को आग लगाने लगे। चले जाओ यहाँ से, चले जाओ, वरना पुलिस के हवाले कर दूंगा। इंस्पेक्टर खोपड़ और खुरदुरा की नसों में भारी तनाव था। कमाल है, डोगा ओम का लॉकेट पहनता है। बकवास, एकदम बकवास, मैं नहीं मानता। डोगा जैसा इंसान किसी एक विशेष धर्म के प्रतीक को धारण कर ही नहीं सकता। उसके हृदय के कपाट खोलोगे तो वहाँ मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा और चर्च के प्रतीक चिन्ह एक साथ दिखेंगे। कानून के नुमाइंदे होकर तुम अपराधी डोगा का फेवर ले रहे हो। नहीं, मैं इस समस्या को जड़ से काटने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो खुरदुरा, तुम फिर भूल कर रहे हो चीता सर की शिक्षा को। उन्होंने कहा था कि इंसान को जिस नजर नज़रिए से देखोगे वो वैसा ही दिखने भी लगेगा, और फिलहाल मैं डोगा को निर्दोष मानकर उसे वैसे ही नज़रिए से देख रहा हूँ। अगर मैं डोगा को अपराधी की नज़र से देखता हूँ तो वो लॉकेट उस दंगाई भीड़ की तरह मुझे भी दिखेगा जिसे डोगा ने पहना हुआ बताया जा रहा है। मगर डोगा के बारे में पॉजिटिव नज़रिए से सोचने के कारण अब मुझे वो नहीं दिख रहा। मतलब लॉकेट तो दिख रहा है, लेकिन वो लॉकेट डोगा के गले से छीना गया है, ये नहीं दिख रहा। ओह गुड़, यही होना था, मैं जानता था यही हुआ होगा। क्या हुआ? संयोग से वीडियोग्राफर ने उस पूरे दृश्य को शूट किया है जब औरतों के झुंड ने डोगा पर आरोपों की झड़ी लगाते हुए उसे घेर कर उसकी बेरहमी के साथ पिटाई शुरू कर दी थी। फिर अचानक डोगा के गले की तरफ से हाथ हटाती हुई ये औरत चीख रही है कि डोगा के गले में ओम का लॉकेट। और अब इस दृश्य को स्लो मोशन में देखो। देखो, ये औरत अपना हाथ डोगा के गले की तरफ ले जा रही है। ध्यान दो खुरदुरा कि हाथ खुला नहीं है, मुट्ठी बंद है। ये देखो, अभी इसका हाथ गले तक नहीं पहुंचा है और इसकी मुट्ठी में कोई धागा फंसा दिख रहा है। और देखो, उसने डोगा के गले से कुछ छीना नहीं है। स्लो मोशन में साफ दिख रहा है खुरदुरा कि वो हाथ की सिर्फ हाथ को सिर्फ डोगा के गले तक लेकर गई है और फिर अचानक उसने अपना हाथ वापस खींच लिया है और फिर उसने अपनी मुट्ठी खोल दी है और सबको ओम का लॉकेट दिखाते हुए शोर मचा रही है। वो लॉकेट जो पहले से ही उसकी मुट्ठी में था। फिर सबसे बड़ा सबूत कि डोगा अगर लॉकेट पहनेगा भी तो अपने कॉस्ट्यूम के नीचे और कवच हटाए बिना कोई उसके लॉकेट को कैसे निकाल सकता है? यह असंभव है। उफ, खोपड़ी तो मेरे पास भी है, पर कमबख्त मैं उससे ऐसा काम क्यों नहीं ले पाता? ये समस्या तुम्हारे अकेले की नहीं है खुरदुरा, ये समस्या उन हजारों लोगों की भी है जो डोगा को गलत समझकर दंगे में शामिल हो रहे हैं।
इसमें मैंने स्लो मोशन के साथ सभी दृश्यों को रिकॉर्ड कर लिया है। इस सीडी को तुरंत प्रसारण के लिए भेजना होगा। मैं जरा यह सीडी कंप्यूटर से निकाल लूँ। तुम जरा दो कप कॉफ़ी बना लो खुरदुरा। <clears throat> उफ, तुम्हें कॉफ़ी तुम्हें मैं पिलाऊंगा। कहाँ जा सकता है डोगा? भीड़ ने डोगा को बुरी तरह से मारा है। शायद वो मर गया हो। शायद वो उन्हीं लाशों के साथ उठा लिया गया हो जो दंगे का शिकार होकर सड़कों पर पड़ी मिली है। शायद कर्फ्यू के दौरान डोगा ने अपनी डोगा ड्रेस बेहोश होकर गिरने से पहले उतार दी हो और इसके बाद वो मर गया हो या घायलों में बेहोश पड़ा हो। लेकिन सर, फिर उसकी ड्रेस तो वहीं कहीं मिलती। कुत्ते, मिस्टर राव, सुना है डोगा कुत्ते का प्रयोग करता है। क्या पता कुत्ते डोगा की वर्दी और उसके हथियार ले गए हों। डोगा के डील डोल को ध्यान में रखते हुए मारे गए या बेहोश लोगों में डोगा के होने की संभावना का संभावनाओं का पता लगाइए मिस्टर राव। सेना को भी इस अभियान में शामिल कीजिए। अगर डोगा उनमें नहीं है तो सारे शहर में डोगा के लिए विशेष सर्च अभियान चलाइए। घर घर की तलाशी लीजिए। डोगा के डील डोल वाले नौजवानों को पकड़कर उनसे पूछताछ कीजिए। अदरक चाचा कमरे से बाहर निकले। चाचा कहाँ जा रहे हैं? बाहर तो कर्फ्यू है, देखते ही गोली मारने का ऐलान है। मैं अपने डोगा की तलाश करूंगा। क्या पता वो किसी गटर में खिसक गया हो, क्या पता कहीं घायल पड़ा हो, घायल पड़ा तड़प रहा हो। रुक जाओ अदरक चाचा, मैं भी आपके साथ चलूँगा, लेकिन पहले हमें गटर में घुसने की तैयारी करनी होगी। हम डोगा की तरह स्वतंत्र रूप से गटर में नहीं घूम सकते अदरक चाचा। हमें अंदर की जहरीली गैसों से बचने के लिए मास्क की ज़रूरत पड़ेगी। जहरीले सांप बिच्छुओं से के डंक से बचने के लिए गमसूज की ज़रूरत पड़ेगी। लोमड़ी के पास ज़रूरत की सभी चीज़ें थी। इसी इलाके के गटरों को छान छान डालना होगा मुझे। वो गदर इसी इलाके में हुआ था जिसमें फंस गया था डोगा भी। पुलिस फोर्स की सारी संभावनाओं को मैं खारिज करती हूँ। उसका जुनून इतना दुर्बल नहीं कि सांसें उसका साथ छोड़ दे। डोगा खुद पर लगे इल्ज़ामों को धोने के लिए कहीं पर जिंदा होगा। और खुशी से लरज गई उस पर लोमड़ी की आवाज़। मैं, मैं जानती थी, मैं जानती थी कि डोगा मुझे गटर में ही मिलेगा। कुत्ते इसे बेहोशी में यहाँ घसीट लाए होंगे या डोगा खुद गटर में गिर गया होगा और ये कुत्ते उसे प्रोटेक्ट करने के लिए गटर में आ गए होंगे। म, मगर ये सब तो रो रहे हैं। कुत्तों का रोना मनहूस होता है, मौत की निशानी। उफ, डोगा के शरीर में कोई हरकत नज़र नहीं आ रही। ये ये क्या सोच रही हूँ मैं? मेरी टांगें क्यों कांप रही है? मेरी आंखों को क्या हुआ? ये ये धुंधला क्यों रही है? उफ, ये भर क्यों आ रही है? वो बेहोशी है, वो बेहोशी है। अपने होशों पर काबू रखना होगा मुझे। मगर ये कुत्ते क्यों नहीं हट रहे? मुझे डोगा के पास क्यों नहीं जाने दे रहे? खुश, हटो हटो, उर्र, वो कहानी जारी है। रो पड़ा डोगा में।
प्यारे डोगा प्रेमियों, जुनून डोगा हिंदू है और अपना भाई डोगा की सफलता के बाद डोगा हाय हाय आपको समर्पित है। हाँ, आपको समर्पित कर रहा हूँ यह हाहाकारी comics, डोगा के खून से लथपथ comics. जुल्म और जुर्म से टकराने का जज्बा सभी में है, लेकिन वो जुनून नहीं जो सिर्फ डोगा में ही है। मुंबई वासियों को एक खरोच लगने से पहले वो अपनी छाती छलनी होने के लिए आगे कर देता है। मुंबई शांत थी, पर तूने अशांत कर दी। क्या सचमुच मुंबई शांत थी और उसे डोगा ने अशांत किया? डोगा पर आरोप लगाने वाले ये नहीं जानती कि मुंबई शांत इसलिए थी क्योंकि डोगा ने उसकी अशांति को पी रखा था। मुंबई की अशांति को उसने अपने सीने में जज्ब किया हुआ था। मुंबई को अशांत कर दे ऐसे किसी भी शूल को डोगा नंगे पांव मसल कर मसल दिया करता था। उस कांटे की चुभन से कभी आह भी ना निकली उस कमबख्त के होठों से। तुझे रक्षक समझा पर तू कातिल निकला। एक और आरोप, हम आम जनता को एक निशाना चाहिए अपनी भड़ास निकालने का। खुद तो हम कुछ कर नहीं सकते। हमारे दिमाग राजनीति की चालों से इतने भ्रष्ट कर दिए गए हैं कि हम किसी भी दुर्घटना का सही आकलन विश्लेषण कर ही नहीं सकते। बस जिधर हवा दिखी बह निकलते हैं, सैलाब बनकर अपना क्रोध, अपना आवेश, अपना आक्रोश उससे टकराने के लिए। गुनाह किया ब्लड मैन ने और निशाना बन रहा है डोगा। वो डोगा जिसने मुंबई के लिए दिन रात एक कर दिए, लेकिन उसकी वफादारी पर हम कभी विश्वास नहीं कर सकते, ना आज किया न कल करेंगे, क्योंकि हमारे गिजबिजे दलदली तंत्र ने हमें नपुंसक बना दिया है। हम दिन रात अपनी रोटी की ही फिक्र में लगे रहते हैं। रोटी झपट कर ले गए हाथ किसके हैं हम यह नहीं देख पाते। बस किसी के हुक्म, किसी के इशारे के इंतज़ार में रहते हैं और इशारा मिलते ही टूट पड़ते हैं। तब चाहे वो निर्दोष हो चाहे वो रक्षक हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उस पल हमारा जोश शांत होना चाहिए। अब से पहले किसी ने नहीं देखा कि ब्लड गैंग क्या कर रहा है। किसी ने देखा भी हो तो अपनी कायरता के कारण नज़रअंदाज कर दिया, और जिसने उसे देखकर उसके खिलाफ आवाज़ उठाई और जो उस आवाज़ से उठे बवंडर से टकराया, हमने उसे ही शांति का भक्षक कह दिया और उस पर टूट पड़े। अपने ही लोगों के बीच घिरा डोगा करता भी क्या, सरेंडर कर दिया उसने, क्योंकि वो मर्द है, नपुंसक नहीं। निर्दोषों पर हाथ तो क्या उंगली भी नहीं उठा सकता वो। अब मरनासन है डोगा और शायद मर भी जाए, लेकिन क्या जुनून मरा करता है दोस्तों? हमें देखना है रो पड़ा डोगा में। मुझे पूर्ण विश्वास है कि डोगा हाय हाय सभी प्रशंसकों को अच्छी लगेगी और रो पड़ा डोगा में उन्हें डोगा नहीं दिखेगा, लेकिन दिखेगा जुनून। इसे सच मानना, डोगा हाय हाय के अंतिम पेज पर डोगा नहीं गिरा पड़ा है, बल्कि डोगा का शव पड़ा है। अब मुंबई में डोगा जिंदा नहीं है, लेकिन जुनून जिंदा है और वो जुनून आपको सिरा देगा। आपका संजय गुप्ता।
चलिए दोस्तों, ये रोमांचक comics अभी जारी है। आशा करता हूँ आप भी बहुत रोमांचित हो गए होंगे इस भाग को पढ़कर, और ये रोमांच अभी जारी रहेगा अगले भागों में। मिलते हैं अगली comics रोपड़ा डोगा में या किसी अन्य comics में। ये comics आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हजूर हमें ज़रूर बताइएगा। और जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी अन्य comics में या इसी सीरीज की अगली comics में। तब तक के लिए धन्यवाद।